प्रस्य किशान का रिशाला प्लाटपॉम पर आज हूँ वर्धा दिस्टिक में बेडी करके ग्राम है वहाँ पर यह किसान मेत्र है जिन्नोंने न्यू लैंड पर्चेस करके केला खेती पपिदा खेती और टामाटर की खेती यह की भी है और लगबग यहाँ पे सिखी जी नाइन बनाना प्लांट जो है यहाँ से शुरुवात होकर पूरा लास्ट अगर आपको दिखेगा तो पूरा ग्रीन जो यहाँ पे ग्रीन जो दिख रहा है यह प पे CKG9 केला प्लाइंटर लगा हुआ है और गर्मी में केले के पौधों में क्या प्रोटेक्शन करना चाहिए यह किसान से थोड़ा आप समझ लिजे बेड बगरा का सिस्टम देखना है यह लाइन से लाइन 5 फिट और पौधे से पौधे की दूरी 6 फिट पे लगा हुआ है और इन्होंने जिग-जैक में इसको किया हुआ है लेकिन बेड सिंगल है और पौधे से देड फिट दूरी पर पश्चे मौर दक्षेंडिशा में संड लगा हुआ है यह पौधा और उसके दक्षेंडिशा में संड लगा हुआ है जिसे यहाँ पर बोरू बोलते हैं कोई क्या ड्रेंचिंग और स्प्रेंशेडूल इनन किया गया है किया हुआ है काफी मतलब के इतनी भहेंकर टेंपरेचर और गर्मी है फिर भी यह लगबग देड महिने का पौधा आप देख सकते हुआ कि कितना अच्छी तरीके से ग्रीनर यह और मैचुरीटी लेकर खड़ा ह और पौधा अपने आपने मैचुरीटी में खड़ा नमस्कार सर्जी आपका परिशे बताई हम लोग कहां पर हैं नीद ज्यानूसर मानकर भीडी गाउ भीडी तालुगा देवडी जिल्लावर दा माराष्ट्र ये अप्लैंटेशन कपका है आपका और कौनसा पौधा लग अपना ये शाथ आठ चे शाथ आठ मार्च दोजार चूविसको ये प्लैंटेशन किया शीके जी नाइन प्लांट जी नाइन गनिश किसान इनके मादव से लिया प्लांट अभी लगभग साथ आठ मार्च में पोधा लगा हुए आज की तारिक है तीस एप्रिल मतलब लग लगभग एक 45 से 50 दिन का पोधा है 50 दिन का तो 50 दिन के पोधे में ग्रोध और मैचुरिटी आपको जो से पहली बार आपने किला लगाया हुआ है तो आपको क्या समझ में आ रहा है पहली बार लगाया एक हमारा तुन्हें आनुभव है और जैसे अपनी गणीज भाई मार्गदर्शिम का कर रहे है वैसा हम कुछ आगे बीचे हो रहा हमारा हाथ से उनके मार्गदर्शिम पी चलुए मतलब की जितना गाड़लान दिया हुआ हुथ ऊतना भी नहीं हो पारा है लगभख कम हो रहा लेकिन फिर भी पौधे की मैचुरिटी और रहे दस से बारे पान पे अच पत्ता निकल गया है और मतलब पौने दो महना हुआ है दसपता यहां पे निकला हुआ है मतलब कि लगभग लगभग को अच्छा चल रहा है यह बता हो क्या यह पचाश दिन के हिसाब से पौधा अच्छा है लेकिन अपने को थोड़ा सी दो-चार सीज़े करनी पड़ेगे जैसे पौधे लेज भी लिधू अब ही जिक्रा जिक्रा पॉधा है वरना पौधा पंगो भागर लेगा अब ही ये सबेरे के दूब ये नहीं लगए ले रहे रहा हुँँ पौधे पास तोड़ा सा हवा अगर रहेगा ना जेंता हुआ अपौधे के स्पाम में माचुरिटी आएगी पौधे के पत्वमें भी माचुरिटी आएगी है आपका बेड़ पे लगा हुआ है और काफी अच्छा है तो हुमेडिटी जो है वो बढ़ी हुई है लेकिन बहुत ज्यादा है अब यह जो तोड़ा है इसको थोड़ा सा हवा लगे आपने तो एक बार इसको कट भी कर लिया है मैंने बोला था फिछले बार मेरे कट किया कट करने के बाद आपको दिखा होगा फरक की पौधे उठना शुरू हो गया होगा तब तक पौधे दवे बढ़ जाता है नहीं पौधे को क्या होता है न से एसी में हर बार बैटने वाला बंदा थोड़ा सा आगया लिए अगर धूप चाओ धूप चाओ में अगर रहोग पेड़ में चलना चाहिए वातावरन में टेमपरेटर बढ़ा मतलब के आराम कर आ है तो ये समय में उसकी ग्रंथिया है उसकी पेशिया है इस टेमपरेचर में करने चाहिए तो पेड़ मझमें दवगा येल्ड अच्छी आए अजब ये पचला तो नहीं नहीं है आपको अब आपको बोला हुआ है बेड के उपर रखना है ताकि यहां पे बेड के उपर हो जो अभी तो यहां पे खासी न आएगा ने जा होता है ओड कर ने ओर मखन बने सी यहां डाई तो यह बलका है घरत आपकी आउवाँ थाला देपा चुन के उपर हो